हेलो एवरीवन, आज का हमारा topic B B S C second year fourth sem sequences and series exercise 4.4। तो आज हम सीखने वाले हैं de Morgan's and Bertrand's test. तो ये टेस्ट हमारे पास क्या कहता है, देखो हमारे पास if summation A N is a series of positive terms such that, ये हमारे पास एक पॉजिटिव टर्म्स की series है, ठीक है जी। तो limit n tends to infinity n time a n by a n plus one minus one, फिर उसमें से माइनस वन करेंगे और बाहर log n से मल्टीप्लाई करेंगे, उसका जो आंसर आएगा L, हमारे पास कोई फाइनाइट आंसर आएगा। Then the series is convergent if L कैसे हो हमारे पास ग्रेटर देन वन हो, ठीक है जी। एंड डाइवर्जेंट if L मेरे पास कैसे हो जी, लेस देन वन हो। और L is equal to one पे नो कंक्लूजन, तो L is equal to one पे ये टेस्ट भी क्या हो जाता है जी, फेल हो जाता है। ये टेस्ट को अप्लाई कब करते हैं, जब हमारे पास रेशियो टेस्ट फेल होता है, ठीक है जी, D Lambert ratio test fail होता है तो हम अप्लाई करते हैं राबिज टेस्ट। जब राबिज टेस्ट भी फेल हो जाता है तब हम क्या अप्लाई करते हैं, तब अप्लाई करते हैं De Morgan's test, ठीक है जी। देखो हमारे पास ध्यान से जो ये चीज़ है ये क्या है, ये हमारे पास राबिज टेस्ट होता है, और जो ये चीज़ थी ये क्या था, ये रेशियो टेस्ट है। फिर माइनस वन करेंगे, एन से मल्टीप्लाई करेंगे तो राबिज टेस्ट बनेगा। राबिज टेस्ट फेल हो गया है, उसमें से फिर माइनस वन कर दो, ठीक है, और मल्टीप्लाई log n कर दो, ठीक है जी। तो ये टेस्ट हमारे पास क्या है, De Morgan's test. अब बात करते हैं एक्सरसाइज के क्वेश्चंस की, तो वहां से चीजें आपको और क्लियर हो जाएंगी, ठीक है जी। कन्वर्जेंट कब होगा, जब L हमारे पास क्या हो जी, ग्रेटर देन वन हो। तो हम बात करेंगे Exercise 4.4 के क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। फर्स्ट हमारे पास है one plus two square over three square plus के two square into four square upon three square five square plus two square four square six square upon three square five square into seven square plus के एंड सो ऑन, ठीक है जी। ये हमारे पास है, ओके। तो इसको हमें सोल्व करना है, तो करते हैं इसको सोल्व। तो देखो ध्यान से, हमारे पास ये series दे रखी है, तो जो वन है यहाँ पे, वन यहाँ पे पैटर्न को फॉलो नहीं कर रहा है, तो हम क्या कर सकते हैं, वन को रिजेक्ट कर सकते हैं, नेग्लेक्ट कर सकते हैं यहाँ से, ठीक है। अगर फर्स्ट फाइनाइट टर्म्स को हम ऐड करें या नेग्लेक्ट करें तो उससे sequence की या series की हमारे पास जो कन्वर्जेंट है, जो डाइवर्जेंट है, उस पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ता, ठीक है। तो यहाँ से इस वन को क्या करेंगे, रिजेक्ट कर देंगे, क्योंकि देखो यहाँ से इसके अंदर एक टर्म आएगी, फिर इसके अंदर दो टर्म आएंगी, इसके अंदर तीन टर्म आएगी, तो एन के अंदर कितने आ जाएंगे हमारे पास, एन के अंदर एन टर्म्स आएंगे, ठीक है। तो यहाँ से करेंगे नेग्लेक्टिंग, लिख देता हूँ मैं यहाँ से, नेग्लेक्टिंग फर्स्ट टर्म। तो हमारे पास ए एन क्या बन जाएगा, let A N, A N मेरे पास यहाँ से एन टर्म आएगी, ठीक है जी। वो एन टर्म क्या बनेगी, तो फर्स्ट के अंदर तो एक टर्म है, सेकंड के अंदर दो टर्म है, तो थर्ड के अंदर तीन है, तो एन के अंदर कितनी टर्म आएंगी, एन टर्म्स आएंगी। तो टू का स्क्वायर, फोर का स्क्वायर, सिक्स का स्क्वायर एंड सो ऑन। और ये मेरे पास क्या है, टू का मल्टीपल है, तो ये आ जाएगा टू एन का स्क्वायर, ठीक है जी। अपॉन में थ्री का स्क्वायर, फाइव का स्क्वायर, सेवन का स्क्वायर एंड सो ऑन। तो यहाँ से मेरे पास क्या आ जाएगा, टू एन था उसमें एक जोड़ दिया, टू में एक, तो टू एन प्लस वन इसका स्क्वायर। हाँ जी, ए एन मेरे पास हो गया। इसी प्रकार से हम ए एन प्लस वन लिख सकते हैं। तो ए एन प्लस वन क्या बनेगा, टू का स्क्वायर, फोर का स्क्वायर, सिक्स का square and so on, two n का स्क्वायर, और एक टर्म और आ जाएगी यहाँ पे हमारे पास, वो क्या बनेगी, टू एन प्लस टू का स्क्वायर, ठीक है जी। तो थ्री का स्क्वायर, फाइव का स्क्वायर, सेवन का square and so on, two n plus one का स्क्वायर, दो दो का डिफरेंस है, दो इसमें ऐड कर दो, तो दो एन प्लस तीन का स्क्वायर, ठीक है जी। ये हमारे पास हो गया। अब यहाँ से हम क्या चेक करते हैं, a n upon a n plus one check करते हैं, ठीक है। तो वो हमारे पास क्या आएगा, now a n upon a n plus one, तो two square, four square, six square and so on, two n का square upon three square, five square, seven square and so on, two n plus one का स्क्वायर मल्टीप्लाई। तो मल्टीप्लाई करेंगे तो रेसिप्रोकल हो जाएगा हमारे पास, three square, five square, seven square and so on, ये बनेगा हमारे पास टू एन प्लस वन इसका स्क्वायर, और लास्ट में हमारे पास टू एन प्लस थ्री इसका स्क्वायर, और अपॉन में हमारे पास आएगा ये two square, four square, six square and so on, two n का स्क्वायर और टू एन प्लस टू का स्क्वायर, ठीक है जी। यहाँ तक हो गया हमारे पास। तो टू से लेकर टू एन स्क्वायर तक की टर्म कैंसिल आउट हो जाएगी यहाँ पे, ठीक है जी। तो टू एन प्लस वन का square, two n plus one का स्क्वायर, ये टर्म कैंसिल आउट होगी यहाँ पे। तो अब हमारे पास फाइनल क्या बचता है, a n upon a n plus one, तो वो बचेगा हमारे पास यहाँ से टू एन प्लस थ्री इसका स्क्वायर, ठीक है जी। और नीचे से हमारे पास बचेगा टू एन प्लस टू इसका स्क्वायर, ठीक है जी, ओके। तो इसको थोड़ा सिंप्लीफाई कर लेते हैं। तो एन स्क्वायर यहाँ से कॉमन निकाले, कैंसिल आउट कर देता हूँ मैं, तो क्या बनेगा, टू प्लस के थ्री बाई एन का स्क्वायर अपॉन में टू प्लस के टू बाई एन का स्क्वायर, ठीक है जी। ये हमारे पास बन गया। अब अप्लाई करते हैं limit n tends to infinity a n upon a n plus one, तो यहाँ से क्या आएगा हमारे पास, limit n tends to infinity two plus के थ्री बाई एन का स्क्वायर अपॉन में टू प्लस के टू बाई एन का स्क्वायर। तो यहाँ से ये जीरो टू बचेगा, टू का स्क्वायर फोर, ये जीरो टू बचेगा, टू का स्क्वायर फोर, और फोर बाई फोर क्या बनेगा, वन बनेगा। वन बन गया है तो यहाँ पे हमारा जो ये रेशियो टेस्ट है वो क्या हो गया, फेल हो गया।
रेशियो टेस्ट फेल्स। जब रेशियो टेस्ट फेल हो जाता है तो हम अप्लाई करते हैं राबिस टेस्ट। ठीक है जी, राबिस टेस्ट यहीं से अप्लाई करेंगे फर्दर। तो ये चीज़ आप नोट कर ली होगी। तो राबिस टेस्ट अप्लाई कर देंगे यहाँ से, तो हमारे पास क्या बनेगा जी, जो A N upon A N plus one है इसमें से वन माइनस करना है। ठीक है, कर देते हैं A N upon A N plus one minus का वन। तो A N upon A N plus one की वैल्यू मेरे पास ये है टू एन प्लस थ्री का स्क्वायर अपॉन में टू एन प्लस टू का स्क्वायर माइनस के वन। तो इसका स्क्वायर ओपन करेंगे तो फोर एन स्क्वायर प्लस के नाइन प्लस के टू थ्री जा सिक्स टू जा twelve n upon four n square plus four plus के टू टू जा फोर टू जा एट एन, ठीक है जी, माइनस के वन। तो इसको ऊपर ले, ले जाएंगे एलसीएम लेकर के, ट्वेल्व एन माइनस के फोर एन स्क्वायर माइनस के फोर माइनस का एट एन अपॉन में फोर एन स्क्वायर प्लस के फोर प्लस का एट एन। ठीक है जी, तो फोर एन स्क्वायर से four n square cancel out हो जाएगा, नाइन में से फोर सेपरेट करेंगे तो फाइव बचेगा, ट्वेल्व में से एट सेपरेट करेंगे तो फोर बचेगा, और नीचे आएगा हमारे पास four n square plus four plus eight n. ठीक है, अब यहाँ से हमें क्या करना है, इसकी मल्टीप्लाई करना है जी एन के साथ। तो n time a n upon a n plus one minus का वन, तो इसकी एन से मल्टीप्लाई करेंगे फाइव प्लस के फोर एन अपॉन है फोर एन स्क्वायर प्लस के फोर प्लस का एट एन। ठीक है, तो मैं यहाँ से एन कॉमन निकाल दूँ नीचे से, एक एन ये है तो कैंसिल आउट हो जाएगा। कैंसिल आउट होने के बाद बचे, बचेगा क्या मेरे पास, वो बचेगा फाइव प्लस के फोर एन अपॉन में यहाँ से बचेगा four plus four by n plus eight. ठीक है जी, ये हमारे पास बच जाएगा यहाँ पे। ओके, तो इसके बाद अब हमारे पास एक सेकेंड, यहाँ पे फोर एन बचेगा, फोर एन प्लस के फोर बाई एन प्लस का एट। ठीक है, इतना काम हमारे पास हो गया है। अब हमें यहाँ से करना क्या है, यहाँ पे अप्लाई करनी है limit. Limit n tends to infinity apply करेंगे तो यहाँ से हमारे पास क्या बनेगा, ये फोर हमारे पास, ठीक है, ओके, तो मैं इसको एन कॉमन निकाल लूँ यहाँ से, तो फाइव बाई एन प्लस का फोर अपॉन में एन यहाँ से कॉमन निकाल दूँ। ठीक है जी, एन कॉमन निकालेंगे तो यहाँ से बचेगा फोर प्लस के four by n square plus के एट बाई एन। तो यहाँ पे अप्लाई करेंगे अब हम लिमिट्स को, तो करते हैं लिमिट्स को अप्लाई।
Limit n tends to infinity n time a n upon a n plus one minus के वन। तो यहाँ पे लिमिट अप्लाई करेंगे तो हमारे पास क्या बनेगा जी, वन बनेगा। ये जीरो बन गया, ये जीरो बन गया, ये जीरो बन गया, four by four, four by four क्या बनेगा, वन बनेगा। तो यहाँ पे हमारा राबिस टेस्ट फेल हो जाता है जी, आल्सो राबिस टेस्ट फेल्स। ठीक है जी, तो यहाँ पे हमारे राबिस टेस्ट ही फेल हो गया। राबिस टेस्ट फेल हो गया है तो अब हम बात करेंगे किसके, अपने De Morgan's test की। De Morgan test के अंदर हमें करना क्या है, जो भी हमारे पास ये आ चुका है, ठीक है, इसमें से एक और माइनस कर देंगे और उसके मल्टीप्लाई लॉग एन के साथ करेंगे। ठीक है, तो करते हैं। इसके बाद राबिस टेस्ट आल्सो फेल्स, ठीक है जी, ये भी हमारे पास फेल्स करता है। तो नाउ अब यहां से हमें करना है n time a n upon a n plus one minus one और इसमें से माइनस वन करेंगे। ठीक है, तो इसकी वैल्यू मेरे पास क्या आ रखी थी जी, इसकी value n time a n upon a n plus one minus के वन, तो इसकी वैल्यू मेरे पास ये आ रखी है। ठीक है, ये आ रखी है, तो मैं क्या करूँ, इस एन की मल्टीप्लाई ऊपर कर दूँ। ठीक है, तो क्या बनेगा मेरे पास, five n plus four n square upon में four n square plus four plus eight n minus का वन। तो ये बनेगा फाइव एन प्लस का four n square minus four n square minus four minus का एट एन अपॉन में फोर एन स्क्वायर प्लस का फोर प्लस का एट एन। तो यहाँ से फाइव एन माइनस का एट एन तो माइनस का थ्री एन, ठीक है जी, फोर एन स्क्वायर से four n square cancel out हो जाएगा, बचेगा यहाँ से माइनस का फोर। ओके, तो ये बनेगा हमारे पास four n square plus four plus का एट एन। ठीक है, इतना कम हमारे पास हो गया। एन टाइम फाइव एन प्लस के फोर एन स्क्वायर, इसमें से हमने इसको माइनस किया फोर एन स्क्वायर प्लस माइनस के फोर माइनस का एट एन, तो यहाँ से हमारे पास बचेगा माइनस का थ्री एन और माइनस का फोर अपॉन में four n square plus four plus का एट एन। तो इसकी वैल्यू हमारे पास निकल गई है। अब हमें करना क्या है, अब हमें करनी है मल्टीप्लाई। किसके साथ मल्टीप्लाई करनी है, इसकी मल्टीप्लाई करनी है जी लॉग एन के साथ। ठीक है जी, करते हैं यहाँ से लॉग एन के साथ इसकी मल्टीप्लाई। एक बार चेक कर लेते हैं कहीं कोई मिस्टेक ना हो जाए। ठीक है, फोर एन स्क्वायर प्लस के फोर एन, एन प्लस के twelve by four n square plus four plus का एट एन, तो four n square plus nine plus twelve n minus का four n square minus four minus eight n. ठीक है, तो यहाँ से four n square cancel, four four n और यहाँ से नाइन माइनस फोर फाइव। ठीक है, four n square plus four plus के एट एन, तो यहाँ से माइनस वन किया हमने, एन से मल्टीप्लाई किया, तो एन ऊपर था, एन यहाँ से कॉमन आ जाएगा, तो फोर एन प्लस के फोर बाई एन प्लस का एट, तो यहाँ से एन कॉमन आके एन यहाँ से कॉमन आकर के कैंसिल आउट हो जाएगा, तो ये बनेगा हमारे पास फाइव बाई एन प्लस के फोर अपॉन फोर प्लस के फोर बाई एन के प्लस के एट बाई एन। ठीक है, यहाँ तक हमारा काम ओके। नाउ यहाँ तक हमारा काम हो गया। अब हमें मल्टीप्लाई करनी किसके साथ, लॉग एन के साथ करते हैं जी, लॉग एन के साथ मल्टीप्लाई इसकी, n time a n upon a n plus one minus का वन, ठीक है, माइनस का वन लॉग एन। तो यहाँ से हमारे पास बनेगा माइनस का थ्री एन माइनस का फोर अपॉन में फोर एन स्क्वेयर प्लस का फोर प्लस का एट एन, और यहाँ से आ जाएगा हमारे पास लॉग एन। ठीक है जी, इतना काम हमारे पास हो गया। अब हमें यहाँ पे अप्लाई करनी है इसके लिमिट। ठीक है, लिमिट अप्लाई करेंगे यहाँ पे एन टेंस टू इन्फिनिटी, तो यहाँ से हमारे पास क्या बनने वाला है, यहाँ पे अप्लाई करेंगे इन्फिनिटी तो इन्फिनिटी बन जाएगा, लॉग एन करेंगे यहाँ पे कि इन्फिनिटी तो ये भी इन्फिनिटी बन जाएगा, तो इन्फिनिटी बाई इन्फिनिटी फॉर्म बन जाएगी हमारे पास। तो हम क्या करते हैं, यहाँ से कुछ और कर लेते हैं। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ से जो एन है उस एन को कॉमन निकाल लेता हूँ। ठीक है, हमारे पास थोड़ी सी कैलकुलेशन आसान हो जाएगी। माइनस थ्री एन माइनस के फोर अपॉन में वन बाई एन बाहर आ गया, four n square plus four plus का एट एन, एक ये नहीं बचेगा, फोर एन कॉमन निकालना है तो फोर एन बचेगा प्लस के फोर बाई एन बचेगा प्लस के हमारे पास एट, ये बचेगा हमारे पास यहाँ पे। ठीक है जी, और बाहर हमारे पास है लॉग एन। ठीक है जी, तो एन को मैं यहाँ पे लेके जाता हूँ, लॉग एन अपॉन में एन, तो माइनस के थ्री एन माइनस के फोर अपॉन में फोर एन प्लस के फोर बाई एन प्लस का एट और लॉग एन अपॉन में एन। ठीक है, जब हम लिमिट अप्लाई करेंगे, ठीक है जी, तो करते हैं apply limit, limit n tends to infinity n time a n upon a n plus one minus के वन माइनस का one log n is equal to limit n tends to infinity minus का थ्री एन माइनस का फोर अपॉन में फोर एन प्लस के फोर बाई एन प्लस का एट और लॉग एन अपॉन में एन। और इसका आंसर हमारे पास क्या बनेगा, देखो यहाँ पुट करेंगे इन्फिनिटी, ठीक है, यहाँ पुट करेंगे इन्फिनिटी, ये तो हमारे पास फिर से इन्फिनिटी बाई इन्फिनिटी फॉर्म बन रहा है, ओके। और ये वैल्यू हमारे पास बन जाएगी लॉग एन अपॉन में एन, इन्फिनिटी बाई इन्फिनिटी तो वन बाई एन, और ये कैंसिल आउट हो गया, ये वैल्यू मेरे पास जीरो बन जाएगी, ये तो जीरो बन गई, ठीक है जी। यहाँ से ये जीरो बन जाएगा, एट बचेगा, इन्फिनिटी और ये एन, ओके। तो इसका करते थोड़ा सा इलाज, तो इन्फिनिटी बाई इन्फिनिटी फॉर्म बना रखा है, तो हम क्या करते हैं, यहाँ से एन यहाँ से कॉमन निकालेंगे, एन यहाँ से कॉमन निकालेंगे, ठीक है जी। तो हमारे पास क्या बन जाएगा, ये limit n tends to infinity, तो ये बनेगा हमारे पास माइनस के थ्री माइनस के फोर बाई एन, एन हमने यहाँ से कॉमन निकाल दिया, ठीक है जी। फिर एन यहाँ से कॉमन निकालेंगे तो यहाँ से क्या बचेगा, फोर प्लस के four by n square plus के एट बाई एन, और ये आएगा हमारे पास लॉग एन अपॉन में एन, ठीक है। हमने क्या कर दिया, इसका इलाज कर दिया। तो अब हमारे पास ये इन्फिनिटी बाई इन्फिनिटी नहीं बनाएगा, अब ये एक ही चीज़ बनाएगा, फाइनाइट। क्या बनाएगा देखो, इन्फिनिटी पुट करेंगे यहाँ पे तो जीरो बचेगा माइनस का थ्री, इन्फिनिटी पुट करेंगे जीरो, ये जीरो तो बचेगा फोर, तो माइनस का थ्री बाई फोर बचेगा यहाँ से, ठीक है। बट ये लॉग एन अपॉन एन है तो इसकी वजह से इसका आंसर क्या बन जाएगा, जीरो, ठीक है जी, क्योंकि जो एन है वो ज़्यादा डोमिनेट बिहेवियर शो करता है लॉग एन के रिस्पेक्ट में। या आप ये कह सकते हो इन्फिनिटी बाई इन्फिनिटी बनेगा तो इसका कर दो एल हॉस्पिटल रूल से अप्लाई, तो एल हॉस्पिटल रूल अप्लाई करोगे इसका डेरिवेटिव वन आएगा, नीचे से खत्म, इसका डेरिवेटिव आएगा वन बाई एन, और वन बाई एन पे जब इन्फिनिटी पुट करते हैं तो वन बाई इन्फिनिटी जीरो, तो इसका आंसर क्या बनेगा, जीरो बनेगा। और जो जीरो है ये जीरो मेरे पास क्या है जी, less than one, less than one है तो therefore by De Morgan's test given series is divergent, ठीक है जी। तो गिवन series मेरे पास क्या करती है, डाइवर्ज करती है। तो Exercise 4.4 के अंदर फोर क्वेश्चन दिए हुए हैं, एक क्वेश्चन मैंने करवा दिया, बाकी तीन क्वेश्चन बिल्कुल सेम है, ठीक है जी। क्वेश्चन बहुत बड़े बड़े हैं इसी टाइप से, तो बहुत टाइम लग जाएगा, तो उन क्वेश्चंस को आप खुद ट्राई करना, बिल्कुल आसान क्वेश्चन है, सेम ऐसे ही पैटर्न से होंगे, ठीक है। अगर फिर भी आपको कोई डाउट रहता है तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप में या फिर व्हाट्सएप ग्रुप में ऐड होकर के वहाँ पर डिस्कस कर सकते हो, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा आपको। मिलते हैं फिर जल्दी नेक्स्ट एक्सरसाइज के साथ। Bye bye, take care, see you, thank you for watching.